हेलो दोस्तो नमस्कार दोस्तो आपकी यूटूब चैनल जोब इंडिया में सौगत करता हूँ प्यारे दोस्तो अभी आपने हमारी यूटूब चैनल जोब इंडिया को सब्सक्राइब नहीं किया है जल्ली से चैनल को सब्सक्राइब कर दो दोस्तो उत्तर परदेश में एक स सर संस्थान लखनव में 31 पदोब पर यह परमानिर भरती निकाली गई है इसके लामा दोस्तों नंबर सेकंड भरती एमस गोरखपूर से निकाली गई है तो जी हां दोस्तों उत्तर परदेश नर्स भरती 2030 दोस्तों उत्तर परदेश में नर्सिंग ओफिसर फार्मा सेश निकाले गई है जिसमें बात करेंगे कितनी वेकेसि है कौन-कौन से पोजीशन है सैली कितनी मिलेगी क्वाडिफिकेशन क्या होगी जॉब लोकेशन क्या है एकजाम सेंटर क्या होंगे और किस वेबसाइट पर आप लोग फार्म भर सकती हो किस वेबसाइट पर आप लोग नोडिफिकेशन को डाउनलोड कर सकती हो तो आपको इस भरती के बारे में ये टू जड़ सारी जानकारी देने वाले हैं, सबसे पहले AMS गोरकपूर की जानकाई देंगे, इसके बाद दोस्तों कल्यार सिंग सुपर स्पेसिलिटी कैंसर सांसान सो जो भरती निकाली गई है, 31 पदो पर इसकी जानकारी हम आपको देने वाले हैं, तो चलिए आपको लेके चलते हैं, सबसे पहले AMS गोरकपूर के वेबसाइट पर, तो दोस्तों आप लोगों को जो है AMS गोरकपूर के ओफीसिल वेबसाइट पर जाना है, सबसे पहले आप लोग जैसे ही AMS गोरकपूर के ओफीसिल वेबसाइट पर आओगे, तो यह आप लूग देखिए अभी जो है यहाँ पर तो दोस्तों यहाँ पर आप लूग सबसे पहले देखिए इसका जो सौड नोटिफिकेशन है ओफीसिल वेबसाइट पर भी पब्लिस किया गया है फुल नोटिफिकेशन भी आ चुका है ओनलाइन भी शुरू हो चुका है और अलग अलग नुज पेपर में इसका सौड नोटिफिकेशन पब्लिस किया गया है मैंने फुल नोटिफिकेशन का वीडियो बना रखा है चैनल पर अलग से जाके देख लेना अखिल भारती आई विज्यान संस्थान गोरकपूर एम्स गोरकपूर दोसों ओफीसियल जो आप लोग जो है 21 नोवंबर तक फार्म को पलाई कर पाएंगे नीचे आइए तो नर्सिंग ट्यूटर कि यहां पे जो है वेकैंसई 15 वेकैंसई है और इस्टाफ नरस ग्रेयड़ 5 कि यहां पे 57 वेकैंसई है इसके बाद श्ट्वरकीपर की वेकैंसई है लाइबरे संस्थान लखनव है वहाँ पर दोस्तो फार्मा सेच के विकेंसी निकाली गई है तो यह आप लोग देखिए तो 16 पोजीशन पर 142 पदो पर एम्स गोरकपूर से भरते निकाली गई है और ओनलाइन शुरू चुका है मैंने जो है इस्पेसल वीडियो बना रखा है चैनल पर वीडियो मिल जाएगी जाके देख लेना इसमें ग्रूप A, ग्रूप B and ग्रूप C की जो है परमन भरती एम्स गोरकपूर से निकाली गई है 21 नॉवंबर तक आप लोग फार्म को अप्लाइक कर सकती हो बिल्कुल ओफीसल नोटिफिकेशन है यहाँ पर आप लोग लखनव का दोस्तों यह ओफीसल वेब साइट है और यह दोस्तों होम पेज है यहाँ पर रिकूटमेंट का ओप्सन है इस पर किलिक करके इस्टाफ वाली पेज पर भी जाके आप लोग जो है सौर्ड नोटिफिकेशन फुल नोटिफिकेशन डाउनलोड कर पाएंगे तो म से पहले एक लिंक्स हो कर रहा है किलिक है का ओप्सन है डार्क रिकूटमेंट इस पर किलिक करके आप लोग जो है ओनलाइन रिकूटमेंट पेज पर आजाओगे यहां से आप लोग जो है यह देखोगे तो cbt exam portal है और इस exam portal पर आके आप लोग फार्म को जो है भर तो यह आप लोग देखें website जो है open हो रहा है तो दोस्तों आप लोग यहां पे देख पारे होंगे website जो है open हो चुका है यहां से आप लोग फार्म जो है भर पाएंगे आपको बैक आना है और जो number यहां पे second notice हो कर रहा है यह देखिए advertisement for direct recruitment various non-teaching post तो दोस्तों यह various non-teaching position पर पर्मानेंट भरते निकाले गई है इस पर किलिक करके आप लोग full notification को download कर पाएंगे no doubt मैंने देखिए इस पर आप लोगों को सबसे पहले क्या करिएगा click करिएगा full notification open हो जाएगी और जैसे यहां पर full notification open हो जाएगी तो यहां से आप लोग सबसे पहले position देख आप location भी होगा direct recruitment recruitment to non teaching post यानि कि परमानेंट भरती है आल इंडिया भरती है पूरे भारत से आप लोग फार्म को apply कर सकती हो यहां पर आप लोग आओगे तो table number one में जो है देखोगे तो आपके position के बारे में जिक्र किया गया है जैसा कि आप लोग देख लीजिए सबसे पह accountant के लिए तीन एक चैंसी है लेवल five के अंदर गरदोनों को सैली मुलेगी एंड निची आईए फार्मा सेश की यहां पर पांच seven है लेवल five के अंदर का सैली में कि और जुनियर इंजिनियर मेकेनिकल कि यहां पर एक लेवल six के अंदर गर सैली मिलेगी और जूनियर इंज ऋफीसर कि यहां पर दिके 5 वैकिंसि लेवल 7 के आंतरगा सैली मिलेगी जिसमें मैक्सम सैलरी 1 लाख है फोर्टि टू थाउजेन फोर हन्ड़ यहां पर दी जायेगी सैली बहुत ही जबारदस्ट है लगेगी जिसमें 18% GHT एड़ किया गया है वहीं OBC EWF के लिए भी 1180 रुपे अप्ली कसन फीस लगेगी और ESC HD के लिए 708 रुपे अप्ली कसन फीस लगेगी और male female दोनों लोगों के लिए जो अप्ली कसन फीस है बिल्कुल सेम रहेगा category wise इसके बाद आप लोग नीचे आओगे तो यहाँ पे कुछ basic जानकारी दी गई है और अगर हम बात करेंगे qualification के बारे में तो देखी जो nursing की vacancy है nursing में जो अगर आपने BSC nursing कर रखा है या आपने BSC nursing post basic कर रखा है तो आप लोग बिल्कुल Fraser apply कर सकते हो लेकिन अगर आपने GNM कर रखा है तो आपके पास 2 साल का experience है minimum 50 grade hospital का होना चाहिए तब ही आप लोग apply कर सकते हो इसके बाद अगर हम बात करते हैं pharma stress के लिए तो pharma stress में जो d pharma कर रखे हैं और जो बिल्कुल Fraser है वे आप लोग farm भर सकते हो तो pharma stress में जो है d pharma बिल्कुल Fraser यहाँ पर apply कर सकते हैं बाकी junior engineer के जो vacancy है अगर आपने डिप्लोमा engineering कर रखा है बिल्कुल Fraser हो तो आप लोग farm को यहाँ पर apply कर सकते हो apply के सनफीस के बारे मैंने आपको जानकारी दे ही दी है अगर हम बात करते हैं सिलेबस के बारे में तो के जानकारी पहले ही दे दी है एक्जाम सेंटर की बात करते हैं तो लखनव और दिली NCR यही आप लोगों का एक्जाम सेंटर होने वाला है धन्यवाद